कोरोना संकट के चलते लॉकडाउन में देश और प्रदेश की 30,000 से अधिक बार बंद पड़े हैं और इन बार में बंद हैं करीब 3,000 करोड रुपे की शराब ऐसे में 50 दिन से बंद बार के संचालकों ने केंदर और राजसलकारों से ऑनलाइन डिलिवरी की मंजूरी देने की मांग जोर शोर से उठाई है देखिए खास रिपॉर्ट कोरोना संकट के बाद लॉकडाउन के चलते प्रदेश का होटेल, रेस्टरॉंट, वेवसाय हाशे पर आ गए हैं होटल बार, क्लब बार, रेस्टरॉंट बार सभी बंद पड़े हैं और इनने करीब 100 करोड रुपे का स्टॉक अटका पड़ा है दरसल लॉकडाउन की घोशना से पहले ही राजिस्थान में 23 मार्च को सभी शराब की दुकाने और बार बंद कर दिये गए थे ऐसे में ना तो वित्ती वर्ष के अंत में क्लियर किया जाने वाला स्टॉक ही वेरिफाय हो पाया है और ना ही बार संचालकों ने नए वित्ते वर्ष में लाइसेंस नवीनी करण में खास रुची दिखाई ऐसे में प्रदेश की 999 बार में करीब 50 दिन से 100 करोड से अधिक की शराब और बियर बंद पड़ी बार के काउंटर और गोदाम में है करीब 20 करोड की बियर तो खराब होने की कगार पर है अगर पूरे देश की बात करें तो शराब और बियर उत्पादन कमपनियों के साथ साथ अब रेस्टरॉंट, बार और खानपान संबंदी ओनलाइन सुविधा देने वाली कमपनियों ने भी सरकार से शराब की होम डिलीवरी करने की छूट मांगी है कोरोना ने मचाया कोहराम, प्रदेश की 30,000 से अधिक बार बंद 3,000 करोड रुपे की शराब हुई लॉकडाउन, रेस्टरॉंट, बार मालिकों ने लगाई सरकार से गोहार शराब की होम डिलीवरी करने की छूट मांगी राजिस्थान में तो ओनलाइन मॉडल पर प्रमुक सचिव अभे कुमार बैठक भी ले चुके हैं और ओनलाइन मॉडल का तक्मीना उच्चिस तर पर मंजूरी के लिए भेच चुके हैं शराब उत्पादन कंपनियों का मानना है कि ओनलाइन सिस्टम से कोरोना संक्रमाट की खत्रे वाले इस दौर में लोगों के बीच सुरक्षित दूरी सुनिश्चित होगी बलकि ये पावंदी में दभा हो चुके उन कामकाच को भी उबारने में मददगार साबित होगा बता दे कि संगठा ने कहा कि ये कंपनिया ओनलाइन ओर्डर ले सकती है और लाइसेंस प्राप्त खुरदरा और ठोक शराब विकरिताओं के जरीए मांग को पूरा कर सकती है संगठा ने शराब के लिए राज्य के आपकारी विभागों के तहट ओनलाइन ओर्डर करने के लिए पोर्टल बनाने का भी सुझाव दिया है लोकडाउन के करण महंगी शराब का स्टॉक हुआ जमा अगर ओनलाइन शराब की मिलती है इजासत इससे सोशल डिस्टेंसिंग के साथ ही लोकडाउन की भी होगी पालना तो वहीं विभनिस संगठनों की पूर्ज और मांग के बाद राजस्थान में ओनलाइन मॉडल पर ड्राफ्ट बन चुका है संभव है कि जल्द ही पालेट प्रोजेक्ट के तौर पर ओनलाइन मॉड्यूल से लिकर डिलीवरी सिस्टम को शुरू किया जा सकता है निर्मलतिवारी, First India News, जैपुर